बारिश का मौसम हो, हम और आप गर्मा गर्म चाय के साथ प्याज के पकौड़े ना खाएं, ये तो हो ही नहीं सकता। तो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एकदम कुरकुरी करारी कांदा भजिया बोल लो या प्याज के पकौड़े बोल लो, एक ही बात है। और बारिश के मौसम में तो इनका मज़ा दोगुना हो जाता है। तो गर्मा गर्म चाय के साथ झमाझम बारिश में प्याज की भजिया का लुत्फ़ ज़रूर उठाएं। तो चलिए प्याज की भजिया बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ चार मीडियम आकार के प्याज लिए हैं, इनको हमने छील लिया है पहले ही। अब इनको हम काटेंगे। तो काटने से पहले हम एक बड़ा बर्तन लेंगे। तो मैंने यहाँ कांच का बड़ा बोल लिया है, आप कोई भी बड़ा बर्तन ले सकते हैं। अब इनको हम लंबाई में पतले पतले काटेंगे। तो इस तरह से आपको लंबाई में इन्हें काटना है। काटने से पहले बीच में से ये आँख ज़रूर निकाल दें, जिससे प्याज की सारी लेयर अलग-अलग हो जाए और पकौड़े टेस्टी बने, एकदम करारे। तो इस तरह से हमने प्याज को काट लिया है, एकदम पतला पतला काटना है। अब हाथों की मदद से हम इनकी लेयर अलग कर देंगे। तो इस तरह से आपको करना है, आसानी से अलग हो जाएंगे क्योंकि हमने बीच वाला हिस्सा निकाल दिया था। अगर बीच वाला हिस्सा रहने देते हैं तो इनकी लेयर अलग नहीं होती हैं, होती हैं तो थोड़ा मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। तो इस तरह से हमने लेयर को अलग कर लिया है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो ये मैंने लिया है एक चम्मच नमक और ये है दो पिंच हल्दी और साथ ही डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक चौथाई चम्मच हमने अजवाइन लिया, क्रश कर लिया है। और आधा चम्मच लिया है जीरा, इसको भी हमने क्रश कर लिया है। और एक चम्मच क्रश किया हुआ धनिया डालेंगे। और साथ ही मैंने लिया है आधा चम्मच chat masala, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, ज़रूर डालें अगर आपके पास है तो। और अब मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच हींग। हींग पाचन के लिए बहुत अच्छी रहती है। और ये मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्ची और साथ ही डाल रही हूँ hara dhaniya.
अब इसमें हम डालेंगे आधा नींबू निचोड़ेंगे। अगर आप नींबू की जगह आमचूर पाउडर डालना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं, उससे टेस्ट आएगा। लेकिन नींबू से आपको एक और फ़ायदा है, जब भी आप पकौड़े, पकौड़ी कुछ भी तलने वाली चीज़ बनाते हैं उसमें नींबू ज़रूर निचोड़ें। नींबू निचोड़ने से क्या है कि पकौड़े के अंदर ऑयल नहीं भरेगा, आपके पकौड़े एकदम अंदर से ड्राई बनेंगे। तो इस तरह की कोई भी चीज़ बनाएं तो नींबू ज़रूर निचोड़ें। तो इस मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हम इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे। पहले हम मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमने यहाँ मसाले अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब मैं डाल रही हूँ इसमें 1 cup Besan और बेसन के साथ ही मैं डाल रही हूँ 1/4 cup chawal ka aata। चावल के आटे से ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, कुरकुरे बनते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा उपलब्ध नहीं है तो आप चावल मिक्सी में पीस के भी डाल सकते हैं। अगर वो भी आप नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, आप केवल genhu ka aata डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ 1/4 cup genhu ka aata भी डाला है, इससे भी पकौड़े कुरकुरे बनते हैं, क्रिस्पी बनते हैं। तो अब इन मसालों के साथ बेसन, गेहूं के आटे को और चावल के आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें पानी की एक बूंद भी नहीं डालेंगे। जो हमने नमक डाला है प्याज में, उससे पानी छोड़ेगी प्याज और ये पूरी तरह अच्छे से इसका घोल बन जाएगा। तो अभी हमने हाथों से इस तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे, जिससे ये बेसन अच्छे से फूल जाए, प्याज अच्छे से पानी छोड़ दे। तो 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। अभी देखने में आपको पहले जैसा ही लग रहा है और अंदर से हाथ डालते ही आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, क्योंकि प्याज ने पानी छोड़ दिया है। और इसे हाथों से मिलाते मिलाते आप देख सकते हैं इस तरह से हम इसके प्याज के पकौड़े तोड़ेंगे और देखो अच्छे से ये बाइंडिंग आ रही है इनमें। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। ये बिल्कुल तैयार है। तो पकौड़े बनाने के लिए हमने स्टील की कढ़ाई में सरसों का ऑयल गरम कर लिया है। तो मैंने यहाँ डालडा का सरसों का ऑयल लिया है, क्योंकि पकौड़े सरसों के तेल में ही फ्राई किए जाते हैं और इससे ही बहुत अच्छा टेस्ट आता है। पकौड़े तलने के लिए तेल एकदम गर्म होना चाहिए और पकौड़े तोड़ते टाइम कढ़ाई में गैस का फ्लेम मीडियम कर लेना है और बाद में आपको हाई कर लेना है। तो पकौड़े मैंने कढ़ाई में तोड़ दिए हैं। अब इनको उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो इस तरह से आपको पलटते रहना है, जर को चलाते रहना है।
और ये देखिए, दो से तीन मिनट में इनका कलर चेंज हो चुका है और अब ये तलकर बिल्कुल तैयार है। अब इनको हम निकाल लेते हैं। इसी तरह हम दूसरा बैच डालेंगे और तीन से चार मिनट में अच्छे से ये फ्राई हो जाएंगे। अब देखिए एकदम बढ़िया कुरकुरे ये तल चुके हैं। अब इनको भी हम निकाल लेते हैं। तीन से चार बैच में ये गर्मा गर्म पकौड़े हमने तल कर तैयार कर लिए हैं। भजिया की क्रिस्पीनेस आपको पता चल गई होगी भजिया की आवाज़ से, जो कि प्लेट में डालते हुए एकदम टन से सुनाई दे रही थी। और ये मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ना तो आपको बाहर ऑयल दिखेगा ना ही अंदर। और गर्मा गर्म प्याज के पकौड़े हों, चाय ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। तो बारिश के दिनों में गर्मा गर्म भजिया का चाय के साथ ज़रूर आनंद लें। मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.